बट आप उन इंडियंस को बोलना। Shaheed Bhagat Singh also made in India, Chandrashekhar Azad also made in India, APJ Abdul Kalam also made in India. तो ऐसी बात नहीं, इंडिया की क्वालिटी वर्ल्ड क्लास है। मोदी जी जो इंडिया को स्टेरॉइड्स लगाकर बिल्कुल 140 की स्पीड पे दौड़ा रहे हैं पूरी दुनिया में, is also made in India. Everybody, ये तो जितने भी हमारे ग्रेट लोग हैं, everybody is made in India. ठीक है, it's all right. जो मुल्क ये सब लोग पैदा कर सकता है वो आईफोन 14 नहीं बना सकता, क्या बात कर रहे हैं, बन जाएगा।
सुना है कि किसी पाकिस्तानी कॉलर ने कॉल किया है आपके बैंक में और ये खैर SBI bank में और लोन मांगा है और धमकियां दी है। मतलब ये क्या है? अब मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान से कोई ऑफिशियल तो ऐसा नहीं कर सकता।
नहीं, ऑफिशियल तो नहीं करेगा, जाहिर सी बात है। तो हो सकता है किसी लोकल ने बदमाशी करी हो या पाकिस्तान से आए, मुझे इसके बारे में नहीं पता है। और ये खबर मैंने भी पढ़ी आरजू जी की, ऐसा हुआ था कि बॉम्बे में I think एक कॉल आया था और उसने बोला था कि मैं पाकिस्तान से बोल रहा हूँ, मुझे लोन दो ना उड़ा दूंगा बैंक को, कुछ कर दूंगा मैं बैंक।
लेकिन खैर वो एक यही लग रहा है कि शायद किसी ने वैसे ही मजाक किया है, क्योंकि इस तरह हो नहीं सकता कि पाकिस्तान से अव्वल तो कोई कॉल नहीं कर सकता और करे भी तो पाकिस्तान में लोन आ नहीं सकता और ना ही कोई इस तरह की बात। लेकिन साथ साथ क्या इस किस्म की कुछ बातें जब आती हैं, क्योंकि अक्टूबर चल रहा है, FATF ने कहा था कि अक्टूबर में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालेंगे, तो ये आपके ख्याल से कोई ऐसी बात नहीं हो सकती कि जो पाकिस्तान के लिए थोड़ा सा ट्रबल करे इस किस्म की न्यूज?
नहीं, इतनी देखिए, FATF वाले बड़े संजीदा किस्म के लोग हैं, ऐसी छोटी सुरसुरियों से वो लोग ना इधर होंगे ना उधर होंगे। उनको पता है उनको क्या करना है, वो किस किस मकसद से आए हैं पाकिस्तान। और मुझे नहीं लगता कि FATF का इससे कोई लेना देना, दूर दूर तक कोई लेना देना है। I don't think so.
बिल्कुल ठीक। और साथ साथ मेजर साहब, आपके यहाँ इंडिया में एक न्यूक्लियर मिसाइल जो है उसको टेस्ट किया गया है, उसकी भी न्यूज आ रही थी कल, आपके टीवी चैनल्स वगैरह पे भी चल रही थी, I think INS कुछ है, तो वो क्या है, मतलब आप बताएंगे?
नहीं आरजू जी, न्यूक्लियर मिसाइल टेस्ट नहीं करी, न्यूक्लियर सबमरीन से एक मिसाइल टेस्ट करी है।
ओके ओके
वो जी अरिहंत एक हमारी एक न्यूक्लियर सबमरीन है, उससे वो डेप्थ पे गई थी और वहां से उन्होंने मिसाइल अपनी टेस्ट करी है जिसने कि टारगेट को हिट करा था। और एक बेहतरीन न्यूक्लियर सबमरीन है, it's made in India, Bharat ने बनाई है।
ओके।
और दूसरी है INS Arighaat, वो भी भारत में ही बन रही है, वो भी बहुत जल्दी लॉन्च हो जाएगी। और अरिहंत का मतलब है destroyer of enemies. The meaning of Arihant is the destroyer of enemies. So ये हाँ इंडिया ने, और ऐसे होते रहते हैं टेस्ट्स, <clears throat> aircraft carrier से टेस्ट करना, न्यूक्लियर सबमरीन से टेस्ट करना और ये सब। All these tests are carried out Arzoo ji frequently to check the efficacy of various systems. और क्योंकि ये भी मशीन है, कभी भी खराब हो सकती है, कभी भी इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, 10 चीजें हो सकती हैं इसमें, तो उसको रेगुलरली हम लोग टेस्ट करते रहते हैं। This is ठीक है, एक टेस्ट हुआ था मिसाइल का, वो मिसाइल का टेस्ट खत्म हो गया, that's it.
बिल्कुल, इस किस्म के टेस्ट हम अक्सर सुनते रहते हैं कि इंडिया में होते रहते हैं, तो क्या इसकी वजह ये है कि आप लोग इंडिपेंडेंट होना चाह रहे हैं या पहले जैसे इस किस्म की चीजें जो हैं वो रशिया से या किसी और कंट्री से ली जाती थी, तो अब इंडिया खुद कोशिश कर रहा है कि मेड इन इंडिया एक जैसे आपके यहाँ चला था, तो इसमें भी हथियार और मिसाइल्स या इस किस्म की जो आप जैसे बता रहे हैं कि सबमरीन और ये सब कुछ खुद इंडिया खुद बनाना चाह रहा है ताकि आगे कुछ साल के बाद जाके आप लोग भी उतने ही स्ट्रांग हो सकें जितने।
देखिए आरजू जी, ऐसा है कि इसका टेस्टिंग से कोई लेना देना नहीं है। जब रशिया से इक्विपमेंट आती थी तब भी टेस्टिंग होती थी, पाकिस्तान भी करता है, चाइना भी करता है, अमेरिका भी करता है, चाइना भी करेगा, रूस भी करेगा, दुनिया में जो भी मुल्क है जिसके पास मिसाइल्स हैं वो टेस्ट करता है। पहली चीज तो ये है। दूसरी चीज ये है कि ये कन्वेंशनल वॉरहेड था, ये न्यूक्लियर वॉरहेड नहीं था जो टेस्ट हुआ है। सबमरीन न्यूक्लियर थी, वॉरहेड कन्वेंशनल था। और तीसरी चीज ये है कि हाँ, आपने बिल्कुल ठीक बात पकड़ी है कि देखिए सुपर पावर होने के कई वो होते हैं कि तब कंट्री को super power, and one of the things is that the country should be able to manufacture its own weapons जो दुनिया को सप्लाई करे। तो उस अभी भारत उससे थोड़ा सा दूर है आरजू जी। हाँ, बड़े बड़े वेपन सिस्टम्स भारत खुद बना रहा है, लेकिन अभी भी उस लेवल पे भारत नहीं पहुंचा है जहां पे भारत को पहुंचना है, उसमें समय लगेगा और हो सकता है 10-15 साल लगे, पर जिस तरीके से मोदी जी चल रहे हैं मुझे लगता है कि 5-6 साल में निपटा देंगे सब ये, क्योंकि वो कहते हैं कि दिन में 8 घंटे की वर्किंग नहीं होती, 3 शिफ्ट लगाओ तो दिन में 24 घंटे की वर्किंग होती है। वो मोदी जी का माइंडसेट थोड़ा सा वैसा है, तो सब लोग उसी तरीके से काम करते हैं। तो मुझे लगता है ऐसा हो जाएगा, क्योंकि हर चीज में एयरफोर्स में अब वो जैसे कि हेलीकॉप्टर्स हैं वो बन रहे हैं भारत में, अटैक हेलीकॉप्टर्स भारत में बन रहे हैं, दूसरे तो ध्रुव और रुद्रा तो थे ही, उसके अलावा आप देख लीजिए कि फाइटर जेट्स बन रहे हैं, तेजस अभी मीडियम वेट का जो ये तो लाइट है, ये मीडियम अभी भारत में इसके बारे में ऑलरेडी डिजाइनिंग शुरू हो गई है, बना के फिर टेस्टिंग भी कर देंगे कुछ सालों में। हैवी फाइटर्स, ट्विन इंजन, ये सब भारत में बन रहा है, एयरक्राफ्ट कैरियर, ये सब पूरा जो इकोसिस्टम है डिफेंस का वो भारत में तैयार हो रहा है और वर्ल्ड क्लास क्वालिटी के प्रोडक्ट्स बन रहे हैं। तो ये तो होना ही है आरजू जी इसमें ना, क्योंकि हमारा देखिए हमारे इंजीनियर्स हैं वो वर्ल्ड क्लास इंजीनियर्स हैं जो दुनिया की कंपनीज चलाते हैं। तो बात तो वही है जो मेटलर्जी के हैं कुछ, या कुछ इलेक्ट्रिकल के हैं फिर, या कुछ IT के हैं। तो ये जो लेटेस्ट वेपन सिस्टम्स है इसमें सॉफ्टवेयर है, software is being made by Indian companies, hardware is being made by Vikrant जो है that is 76% Indian, उसमें 24% इंपोर्टेड है, 76। जो अगला वॉरशिप इसके बाद बनेगा, जो विराट कह रहे हैं लोग, अब मुझे नहीं पता पर लोग कह रहे हैं आईएनएस विराट बन रहा है, तो जब आईएनएस विराट बनेगा वो 65,000 टन डिस्प्लेसमेंट का होगा और उसमें हो सकता है 90-92% इंडिजिनस हो, इंडियन।
जो टेक्नोलॉजी हम लोग इसमें इस्तेमाल करेंगे, जो मेड इन इंडिया होगा, तो क्योंकि हजारों लाखों उसमें कंपोनेंट्स होते हैं, तो कोई कुछ बना रहा है, कोई कुछ बना रहा है, तो इसका पूरा एक आरज़ू जी इकोसिस्टम होता है, एक पूरा इकोसिस्टम होता है। तो वो इकोसिस्टम ये गवर्नमेंट तैयार करने की कोशिश कर रही है। हो सकता है कल कोई दोस्त मुल्क हो जो बोले कि हमें एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए और उनके लिए बनाए।
बिल्कुल ठीक, लेकिन एक चीज़ और मैं यहाँ पे आपसे पूछना चाहूंगी, आप प्लीज़ माइंड नहीं कीजिएगा, लेकिन ये कि बहुत से लोग ये भी कहते हैं, इवन इंडिया से भी कहते हैं कि चाहे वो आईफोन 14 को लेकर हो कि जो चाइना के बजाय इंडिया में बनेगा, वो कहते हैं कि क्वालिटी वो नहीं होगी, कहते हैं क्वालिटी जो है वो कम हो जाएगी। तो अभी आप लोग जो चीज़ें बना रहे हैं, चाहे वो जंगी सामान हो या कुछ भी, आपको लगता है कि क्वालिटी वही होगी जो दूसरी कंट्रीज से आ रही है, वेस्टर्न कंट्रीज से आपको आती है, या अमेरिका से, रशिया से?
अब अभी तो आईफोन 14 नहीं बना इंडिया में, और
नहीं, जब बनेगा तो लोग कह रहे हैं क्वालिटी वो नहीं रहेगी।
पिछले, हाँ वो अब वो होगा, जब होगा तो क्वालिटी अच्छी होगी, बुरी होगी। अब देखिए मेरे पास कोई ऐसा फाल वाला तोता तो है नहीं कि मैं आपको बताऊं कि आगे चल के दुनिया में क्या होगा, वो तो कोई नहीं कह सकता। लेकिन हाँ ये बात ठीक है कि over the past few months India ने जो पुराने आईफोन बनाए थे 13 और 12, उसमें भारत ने 1 अरब से ज्यादा पूरी दुनिया को एक्सपोर्ट करे हैं और कोई कंप्लेंट नहीं आई। तो कुछ लोग हैं जो कभी, भारत में भी ऐसे कई लोग हैं जो कभी खुश नहीं होंगे। मैं तो जब मेड इन इंडिया फोन आएगा एप्पल का मेड इन इंडिया, तो सबसे पहले लाइन में खड़े होकर मैं खरीदूंगा, because मुझे पूरा भरोसा है। It's not just, ये सिर्फ बात नहीं है कि मेड इन इंडिया है, it's made by an Indian. Bharat में एक भारतीय ने बनाया है, तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और मैं तो अब देखिए सही बात है, मेरे पास इतने पैसे तो नहीं है कि मैं विक्रांत खरीद लूं या तेजस खरीद लूं, और पैसे होते भी तो मैं नहीं खरीद पाता। लेकिन देश में बना हुआ एप्पल आईफोन 14 जरूर खरीदना, मैं इसको जरूर खरीदूंगा जैसे भारत में लॉन्च होता है। I will specifically go out ji and I will look for the make in India ठप्पा, जहां मेड इन इंडिया लिखा है, और तब मैं खरीदूंगा एप्पल 14। तब तक मैं नया फोन नहीं लूंगा, I will wait for that. और जब बनेगा भारत में तो मैं लूंगा शान से।
बिल्कुल ठीक, लेकिन अगर हम बात करें अफगानिस्तान की, तो अफगानिस्तान के लिए
अच्छा, एक चीज कहना एक चीज मैं कहना चाहूंगा आरज़ू जी, सॉरी मैं बीच में काट रहा हूँ आपको ना।
नहीं नहीं,
लोगों ने बोला इंडिया में बनेगा तो वो प्रोडक्ट इतना अच्छा नहीं होगा, और आपने कहा कि इंडियंस ने ये बात बोली, तो वो जो इंडियंस आपको ये बोलते हैं आप उनसे कहना कि बेटा तुम भी मेड इन इंडिया, ठीक है।
बिल्कुल ठीक, क्योंकि ये इंडियंस नहीं कहा, किसी पाकिस्तानी ने नहीं कहा।
ये नहीं, वो बात ठीक है, वो बात ठीक है, बट आप उन इंडियंस को बोलना, Shaheed Bhagat Singh also made in India, Chandrashekhar Azad also made in India, APJ Abdul Kalam also made in India.
हाँ,
तो ऐसी बात नहीं है, इंडिया की क्वालिटी वर्ल्ड क्लास है। मोदी जी जो इंडिया को स्टेरॉइड्स लगाकर बिल्कुल 140 की स्पीड पे दौड़ा रहे हैं पूरी दुनिया में, is also made in India. Everybody is, ये तो जितने भी हमारे ग्रेट लोग हैं, everybody is made in India. ठीक है, it's all right. जो मुल्क ये सब लोग पैदा कर सकता है वो आईफोन 14 नहीं बना सकता, क्या बात कर रहे हैं, बन जाएगा।
दोस्तों, महाराष्ट्र के मुंबई में भारतीय स्टेट बैंक की एक शाखा पर कॉल आता है पाकिस्तान से, जिसे बम से उड़ाने की धमकी दी जाती है। अब पुलिस को फ़ोन कॉल के माध्यम से धमकी मिली कि अगर लोन नहीं दिया गया तो हम SBI के चेयरमैन को किडनैप कर लेंगे और उन्हें मार देंगे और साथ ही जो बैंक की शाखा है उसे उड़ा देंगे। फ़ोन करने वाले ने अपना परिचय मोहम्मद जियाउल आलिम बताया और दावा किया कि वो पाकिस्तान से बोल रहा है। धमकी देने वाले ने पहले बैंक से कर्ज की मांग की और कर्ज न देने के सूरत में बैंक के चेयरमैन को अगवा करके उसे जान से मारने की धमकी दी। धमकी देने वाले इस व्यक्ति ने यह भी बताया कि अगर उसे ऋण नहीं दिया गया तो बैंक को भी उड़ा देगा। मतलब गजब है, पाकिस्तान के जो नेता हैं वो पाव पाव के बम तैयार करके भारत को उड़ाने की बात करते हैं और वहाँ के जो लोकल बंदे हैं, सन की जो लोग हैं होते हैं, वो वहाँ से हमारे यहाँ के बैंक उड़ाने की बात करते हैं। फिलहाल पुलिस अधिकारी ने भारत के बताया है कि धमकी भरी कॉल मिलने पर मरीन ड्राइव थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है। उसके बाद से इस अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। अधिकारी ने कहा कि बैंक की शिकायत के आधार पर मरीन ड्राइव पुलिस ने एक अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ IPC की धारा 506(2) के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें।